तो Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार में नई भर्ती के इंतजार कर रहे लाखों युवाओं के लिए अच्छी खुशखबरी है। माननीय मुख्यमंत्री ने बड़ा ऐलान करते हुए सभी विभागों को ये आदेश दिया है कि जितना जल्दी हो सके नई भर्ती निकाला जाए, यानी कि नई भर्ती के नोटिफिकेशन निकाला जाए और लोगों से फॉर्म आमंत्रित किया जाए। जो भी इच्छुक उम्मीदवार होंगे, अलग-अलग देखिएगा विभागों में अलग-अलग भर्ती आएगा, तो कौन से विभाग से कितना पदों पर भर्ती हो सकता है और कौन-कौन उसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ये सभी डिटेल्स मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आप सभी को अच्छा लगेगा एक बात जानकर जिसका बार-बार डिमांड किया जा रहा था और उसी क्षेत्र में काम करने की ज़रूरत भी था, अब वो लग रहा है कि काम हो रहा है। जैसे कि यहाँ पर एक कार्यक्रम के दौरान देखिएगा सीएम नीतीश कुमार बोले कि रोजगार देने के यह सिलसिला नहीं रुकेगा, बिहार में लगातार होगी बहाली। बिहार में हो, होगी लगातार बहाली। ये कब किस मौके पर कहा गया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कहा गया है, ये मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ, ऐसे ऑफिशियल टैब से भी मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा। नीतीश कुमार ने कहा है कि सभी विभागों में अधिक से अधिक पदों पर नियुक्ति की जाए। महागठबंधन सरकार के कामकाज का इकतालीसवां दिन हम बड़ी संख्या में यानी कि तिरालीस सौ पच्चीस तिरालीस सौ पच्चीस युवाओं को नव नव नियुक्ति पत्र दे रहे हैं। यानी कि जो बिहार एसएससी के अंतर्गत राजस्व कर्मचारी की जो 2014 वाला भर्ती आप देखिएगा, उसका अब ये नव नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है। वो भी जब आपको बीएसएससी नव नियुक्ति पत्र जारी कर दिया था, क्योंकि विरोधी दल वाला ये आपको बार बार बोल रहे हैं कि ये तो नियुक्ति पर पहले ही जारी कर दिया गया था, बस ये फेस में आने के लिए, मीडिया में सामने आमने आने के लिए ये काम किया गया है कि इनके द्वारा जो पहले नियुक्ति पत्र जारी किया गया है उसे वितरण किया गया सबके सामने कि ये देखा जाए कि हम एक भर्ती, नया भर्ती को क्लियर कर चुके हैं। लेकिन ऐसा बात नहीं, आप सभी लोग जानते हैं कि बिहार एसएससी के अंतर्गत ये बहुत पुरानी भर्ती है, लेकिन हम लोग इस पॉलिटिक्स में नहीं जाते हुए हम लोग अपने काम की बात देखेंगे, यानी युवाओं की नई भर्ती की बात देखेंगे कि उस क्षेत्र में कितना काम हो रहा है। अब यहाँ पर देखिएगा कि राजस्व कर्मचारी की जो रिक्त रह गए हैं, यहाँ पर छब्बीस सौ आपको सोलह कहीं कहीं के पर ये सत्ताईस सौ पद दे रहा है। इसको भर्ती करने की प्रक्रिया के लिए यह आदेश दे दिया गया है नीतीश कुमार जो मुख्यमंत्री हमारे हैं। और ये आप देखिएगा पूरा मैं आपको न्यूज़ यहाँ से पढ़कर आपको सुना रहा हूँ, यहाँ से आपको धुंधला नहीं दिखाई देगा, यहाँ से देख सकते हैं कि नीतीश कुमार ने मुख्य सचिव को दिया यह आदेश दे दिया, सभी विभाग में तेजी से नौकरी बहाली हो। ये मुख्य सचिव को, मुख्य सचिव को आपको मुख्यमंत्री जो है ये आदेश दिए हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य के मुख्य सचिव को आदेश दिया है कि सरकार के सभी विभाग में खाली पदों पर तेजी से बहाली कर कर उनको भरा जाए। उन्होंने राजस्व कर्मचारी के नियुक्ति पत्र दिया। राजस्व कर्मचारी को जब नियुक्ति पत्र दिया जा रहा सात से दो दिन पहले, उसी समय यह बात कहा गया था। अलग अलग न्यूज़पेपर में ये देखिएगा सभी को कवर किया गया है। हम लोग अपने काम की बात देखने से पहले ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो यहाँ से चीज़ है ना, ये आपके मन को ठंडक देगा। और इस क्षेत्र में अगर काम किया जाता है तो आप देखिएगा अलग अलग विभाग में हजारों संख्या की भर्ती आएगा। यहाँ पर देखिए ये क्या कहा गया है इनके द्वारा कि नौकरी के नए अवसर पैदा करने के लिए सड़क, पुल और पुलिया, यहाँ पर देख सकते हैं कि सड़क, पुल और पुलिया की मरम्मत के लिए टेंडर नहीं दिए जाएंगे। विभाग को कहा गया है कि अपने यहाँ अधिक से अधिक अधिकारियों और कर्मचारियों की बहाली करे। सीएम का कहना था कि अब सड़क, पुल, पुलिया बन गए हैं तो मरम्मत के लिए टेंडर की जरूरत नहीं है। इस कार्य के लिए संबंधित विभाग अधिक से अधिक अधिकारी और कर्मचारियों की नियुक्ति करे।
अब ये जो है ना, ये ये मैं बार बार आपको अलग अलग वीडियो में बोलते रहता था, बहुत पुराना वीडियो में भी मैं आपको शुरुआत किया था बोलने कि सरकार का इच्छा शक्ति होना चाहिए। अब उस दिशा में आप देखिएगा एक काम किया गया है जो मैं मानता हूँ, जैसे कि अगर आप कोई टेंडर निकालते हैं, करोड़ों रुपया का टेंडर निकालते हैं, ठीक, वो आपको पता होना चाहिए कि सरकार के पास टेंडर निकलता है और जो आपको ठेकेदार होता है वहाँ पहुँचने पहुँचने तक कितना कट होता है, कितना पैसा लगता है, आप लोग भी जानते हैं, और काम कितना ज़मीनी स्तर पर होता है। तो सभी पैसा जब टेंडर में ही चले जाते थे तो जो नई भर्ती होगा या जो नई भर्ती अलग अलग विभाग के अंतर्गत आएंगे उनको पेमेंट कैसे दिया जाएगा, सवाल ये भी है ना। और आपको पता होना चाहिए कि इस महीने का आपको सरकारी जो कर्मचारी है उनका वेतन बहुत जल्द भी मिलने वाला है। दशहरा और दीपावली को मद्देनजर रखते हुए वित्त वित्त मंत्रालय से ये भी आपको जारी भी कर दिया गया है नोटिस कि जल्द ही इन लोगों को पेमेंट दे दिया जाए दशहरा और आपको ये दिवाली, छठ, ये सब पर्व को देखते हुए, ठीक। तो सरकार के जो मेन नज़रिया है वो सरकारी कर्मचारी पर है, नई भर्ती पर है, और उसी क्षेत्र में देखिएगा आप काम हो रहा है। अब ये न, जो पुल बन गया है, पुलिया बन चुका है, सड़क बन चुका है, तो ये सब में सिर्फ आपको देखिएगा मरम्मत के नाम पर करोड़ों अरबों रुपये का ठेका आता था और लोग पैसा खा जाते थे। जब पैसा रहेगा ही नहीं तो नई भर्ती कहाँ से आएगा। उस क्षेत्र में इनके द्वारा बहुत अच्छा काम किया गया है और ये सराहनीय काम है। अब चलिए हम आपके भर्ती के ऊपर बात करते हैं। यहाँ से देखिए सभी विभाग के जो खाली पद हैं उनको भरने के लिए आपको मुख्य सचिव को आदेश दिया गया है नीतीश कुमार द्वारा। ये देख सकते हैं कि 20 सितंबर 2022 का ही, यानी कि आपको परसों रोज का ही आपको न्यूज़ है, ठीक है। और यहाँ से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर देखिए, ये ध्यानपूर्वक पढ़िए। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राज्य के मुख्य सचिव को आदेश दिया है कि सरकार के सभी विभागों में खाली पदों पर तेजी से बहाली की प्रक्रिया कर रिक्त पदों को भरा जाए। पटना में राजस्व विभाग के नवनियुक्ति कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र देने के लिए आयोजित एक समारोह में नीतीश कुमार ने कहा है कि उन्हें चीफ सेक्रेटरी को आदेश दिया है कि सभी विभागों में तेजी से बहाली की जाए। कार्यक्रम में डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी मौजूद थे और उन, उनके द्वारा भी आपको डिप्टी सीएम द्वारा भी कहा गया है। बाकी देखिएगा कि लगभग सत्ताईस सौ जो पद और भी बहाली तेजी करने के लिए कहा गया है। ये कौन सी, ये आपको बिहार एसएससी लेगा, ये भी राजस्व कर्मचारी का है, बहुत अच्छा पोस्ट माना जाता है और one of the best post माना जाता है अगर सर, सरकारी कर्मचारी की हम बात करें तो बिहार में, ठीक। और ये बहुत दिनों से पद खाली है, हजारों की संख्या में बिहार एसएससी भर्ती कंडक्ट कराएगा, उसके पास नोटिफिकेशन आएगा अगर हर विभाग अपने तरफ से भर्ती प्रक्रिया भेजने लगे थे। जैसे कि ग्रुप डी लेवल वाला जो भर्ती पहले डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट करते थे, जो आपको बिहार एसएससी के अंतर्गत अब होने वाला है, वो टेंथ पर होने वाला है, यानी उसे आप चपरासी तौर पर कह सकते हैं, जिसे अब हाईकोर्ट में अभी आया है उससे कम लेवल का एग्जाम होता है, क्योंकि हाईकोर्ट है तो उसका अलग ही एक आप देखिएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया अलग होता है एग्जाम लेने का, लेकिन इसका टेंथ लेवल पर एग्जाम भी होगा। ये लगभग तीस से पैंतीस हजार आपको पोस्ट खाली है। अगर मात्र ये पोस्ट अगर आ जाते बिहार एसएससी के अंतर्गत तो जो आपको वादा किया गया है कि इतना लाख हम भर्ती देंगे, समझिए उसमें ये भी एक बड़ा योगदान देगा, ठीक। फिर हम बात करते हैं कि बिहार एसएससी के अंतर्गत टेन प्लस टू वाला लेवल की भर्ती, टेन प्लस टू वाला लेवल की भी भर्ती पर बड़े पोस्ट खाली है। आपके सामने भी दिखाई दे रहा है कि राजस्व कर्मचारी के भी पोस्ट के इसमें बताया जा रहा है सत्ताईस सौ पोस्ट है। और आपको बिहार एसएससी के अंतर्गत बी एस एस आपको देखिएगा सीजीएल जो है, थर्ड सीजीएल, उसका भी एग्जाम डेट घोषित कर दिया गया है, उसका भी आपको एग्जाम के लिए लोग लग चुके हैं तैयारी में। तो ये आपको बिहार एसएससी के अंतर्गत जो भर्ती हुआ, दो बिहार एसएससी के भर्ती जो है, जो लड़के इंतजार कर रहे हैं वो आपको टेंथ लेवल पर जो आपको जिसे समान भाषा में आप चपरासी या प्यून बोल सकते हैं, उसका आपको लगभग तीस से पैंतीस हज़ार पोस्ट खाली है। पहले भी उसको जानकारी दिया गया था बिहार एसएससी द्वारा। अब उसमें तेजी से काम आपको देखने को मिलेगा, जिस पर आपको हजारों लड़के नौकरी पा सकते हैं। बहुत ही अच्छा वो भी जॉब माना जाता है। फिर आप देखिएगा टेन प्लस टू लेवल वाला, सात साल हो चुका है भर्ती का, अभी जाकर भर्ती कंप्लीट हुआ, आपको नियुक्ति पत्र बांटे गए हैं। और फिर आप देखिएगा बड़े स्तर पर पोस्ट खाली हो चुके हैं, ये बिहार एसएससी के अंतर्गत है। फिर आप देखिएगा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपको जो डिप्टी सीएम है उनका भी कहना है कि ये तेजस्वी बोले कि हर युवा को नीतीश कुमार से आशा है और आपको नौकरी के बारे में इन्होंने भी बोला है। यहाँ पर मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ, देख सकते हैं। जब सीएम के बारे में सुन लिए तो डिप्टी सीएम का भी देख लीजिए इस पर क्या कहना है। यहाँ देखिए, महागठबंधन की सरकार की ओर से आज अधिवेशन भवन में मंगलवार को तिरालीस सौ पच्चीस नव नियुक्ति राजस्व कर्मचारी की नियुक्ति पत्र दिया गया। इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, राजस्व राजस्व और भूमि सुधार मंत्री आलोक कुमार मेहता रहे हैं। ठीक, इस अवसर पर नीतीश कुमार ने कहा है कि हमारी तो यह चाहत है कि अधिक से अधिक लोगों की नियुक्ति हो। अभी महागठबंधन सरकार ने बने इकतालीस दिन हुए हैं, हम लोग मिलकर सभी तरह के काम कर रहे हैं। हर एक विभाग में यह निर्देश दिया गया है कि जल्द से जल्द नियुक्ति की प्रक्रिया पर तेजी से काम करे। उन्होंने कहा है कि वर्तमान में एक एक कर्मचारी के पास आठ से दस पंचायत का काम का जिम्मा था, ऐसे में काम का बोझ बढ़ रहा था, इसीलिए ये जो नव नियुक्ति हुए हैं लोगों का, इससे थोड़ा दबाव खत्म होगा। लेकिन अभी भी बड़े स्तर पर इसमें पोस्ट खाली है, उसको भी भरने का निर्देश दिया गया है। लगभग सत्ताईस सौ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है कि सत्ताईस सौ रिक्त पदों पर होगी नियुक्ति, सीएम नीतीश ने दिया आदेश। तो ये आप देख सकते हैं, ये भी यही आपको बेस्ट जॉब माना जाता है। अब सत्ताईस सौ पद कम नहीं कहलाता, एक बात समझ लीजिएगा, इससे ज़्यादा ही पद आएगा, क्योंकि ये पुराना आपको रिक्ति की संख्या मैं आपको बता रहा हूँ या जो न्यूज़ पेपर वाले लिखे हुए हैं। अभी अपडेटेड देखिएगा तो ये आपको तीन हज़ार से ऊपर हो जाएगा। अब चलिए यहाँ पर इनको इन्होंने साफ साफ देखिए, ये साफ साफ कहे कि आगे उन्होंने कहा है कि हम लोग मिलकर एक चीज़ पर काम कर रहे हैं, केवल पुल पुलिया सड़क निर्माण ही नहीं हो रहा है, बल्कि उससे मेंटेनेंस भी ध्यान दिया जा रहा है। हर गरीब हर गरीब राज्य राज्य है, हम गरीब राज्य है, सरकार से हमें मदद नहीं मिल रही है, लेकिन हम उसके बावजूद भी एक एक चीज़ पर ध्यान दे रहे हैं। ठीक, तो ये तो पॉलिटिकल एक चीज़ हो गया कि सरकार से मदद नहीं मिल रही है, ध्यान दे रहे हैं, तो इस पर हम लोग नहीं जाएंगे। हम लोग बात करेंगे कि आपका भर्ती किस किस विभाग में आ सकता है और कौन कौन विभाग में बड़े स्तर पर भर्ती खाली है। तो बिहार एसएससी के मैंने अंतर्गत बताया, टेंथ लेवल पर, ट्वेल्थ लेवल पर भर्ती आ सकता है और जल्दी से अगर कार्रवाई होता है तो 2022 के आप देखिएगा एक दो महीने में, अभी मतलब कि अभी ये चल रहा है सितंबर अक्टूबर के शुरुआत में आप देखिएगा भर्ती देखने को मिल सकता है, अगर जल्दीबाजी से काम चलता है तो। फिर आप देखिएगा कांस्टेबल लेवल की भर्ती, बिहार पुलिस में कांस्टेबल लेवल की भर्ती दस से बारह हज़ार पोस्ट हर साल आते थे, लेकिन वो डिले हो चुका है, हर डेढ़ साल में देखने को आपको मिलते थे, लेकिन अभी आपको काफ़ी समय बीत गया है, वो भी देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा आश्वासन दिया गया है कि बिहार दरोगा के साथ साथ कांस्टेबल की भी भर्ती जल्द आपको देखने को मिलेगा, यानी कि लगभग बारह हज़ार के कांस्टेबल की भर्ती मिलेगा और लगभग आपको देखिएगा पच्चीस सौ के करीब दरोगा की भर्ती देखने को मिलेगा।
ये भी बात ध्यान में रखना होगा कि कांस्टेबल की भर्ती का बारह हज़ार ही ट्रेनिंग देने की क्षमता है, उसे विकास किया जा रहा है बिहार में, और दरोगा का आपको लगभग बाईस सौ से तेईस सौ है। तो दरोगा की जब भी भर्ती आता है उसके साथ सार्जेंट का भी भर्ती आता है, उसमें इंक्लूड रहता है, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीका से आपको लग जाना होगा। तैयारी क्या करना होगा, सभी एग्जाम जो भी आएंगे, कोई टेंथ पर आएगा, ट्वेल्थ पर आएगा, ग्रेजुएशन पर, लेकिन लगभग देखिएगा सामान्य अध्ययन का सभी का सिलेबस सेम होता है। तो सामान्य अध्ययन को मजबूत कीजिएगा, रीजनिंग मैथ पर भी ध्यान दीजिएगा, तभी जाकर अपना मेरिट में स्थान बना पाइएगा। और कौन से विभाग में, तो अभी देखिएगा लगभग आठ हज़ार के करीब स्वास्थ्य विभाग में आपको सृजित कर दिया गया है पद। तो स्वास्थ्य विभाग में भी आपको आ रहा है, स्वास्थ्य विभाग में देखिएगा कि क्लर्क लेवल का भी जॉब आ रहा है, तो स्वास्थ्य विभाग में भी आपको दे, देखने को मिलेगा। आपदा प्रबंधन विभाग में लगभग 500 के करीब पद सृजित किए गए हैं, जिसमें कांस्टेबल से लेकर दरोगा तक और उससे ऊपर लेवल वाला पद है। तो कांस्टेबल वाला सीएसबीसी को चल जाएगा, क्योंकि वो भर्ती वही कंडक्ट कराएगा और फिर वो आपदा प्रबंधन विभाग में चला जाएगा, क्योंकि आपदा प्रबंधन विभाग अपना स्वतंत्र रूप से भर्ती नहीं कंडक्ट कराता है। कांस्टेबल लेवल का भर्ती जो है वो आपको सीएसबीसी को ट्रांसफर कर दिया जाता है। फिर देखिएगा एएसआई का, एएसआई के इंतजार कर रहे हैं, एएसआई जो स्टेनो का भर्ती है, काफ़ी लड़के इंतजार कर रहे हैं, उस बारे में भी पूछते हैं, ये भी आपको अंतर्गत देखने को मिलेगा। एएसआई का जो भी कंडक्ट कराया जाता है वो आपको बीपीएसएससी द्वारा कंडक्ट कराया जाता है और जल्द ही यह भर्ती देखने को मिलेगा, क्योंकि इससे पहले वाला भर्ती हुए बहुत दिन हो चुके हैं और एएसआई का पद भी बड़े स्तर पर खाली है। तो शिक्षक का भी, टीचर का भी आपको बहाली देखने को मिलेगा। अभी तो प्रक्रिया चल रहा है उस बारे में, अब देखिए कब तक बहाली हुआ रहा है। तो ऐसे करके देखिएगा कि अभी भी लगभग देखिएगा कि साठ से सत्तर हज़ार बहाली आ सकता है अगर सरकार इस पर जोरदार काम करे और अलग अलग जो विभाग है इस पर तत्परता से काम करते हुए नोटिफिकेशन आगे बढ़ाए। तो अलग अलग विभाग क्या करते हैं, जो आयोग दिया हुआ है नई भर्ती करने के लिए या भर्ती जो प्रक्रिया निर्धारित किया गया अलग अलग आयोग द्वारा, उसको नोटिफिकेशन भेज देते हैं और वो अब मतलब कि आपको पद, रिक्त पद भेज देते हैं, then वो नोटिफिकेशन निकालता है और आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, फिर एग्जाम होता है, फिर आपका रिजल्ट घोषित किया जाता है। तो ये प्रक्रिया में समय लगता है, लेकिन आपको सभी विभाग को जब आदेश दे दिया गया है, गृह सचिव अब देखिएगा वो भी आपका तत्परता से काम कर रहे हैं, तो बस आपका कम, कम ही दिन इंतजार करना पड़ेगा। अभी आपको सीएसबीसी की तरफ से नई भर्ती देखने को मिलेगा, दो विभाग, दो आपको देखिएगा विभाग के अंतर्गत से दो भर्ती सीएसबीसी को देखने को मिलेगा, एक तो कांस्टेबल का, एक आपको फॉरेस्ट गार्ड में आपको भर्ती देखने को मिलेगा, जल्दी देखने को मिलेगा, कभी भी वो नोटिफिकेशन आ सकता है। तो ये जानकारी देना था। अच्छा काम किया जा रहा है। सबसे पहले कि जो आपको ठेका दिया जा रहा था उस पर जो रोक लगाया गया है, पुल पुलिया सड़क का जो फालतू का पैसा खत्म किया जा रहा था, वो पैसा देखिएगा कि अब कर्मचारी के वेतन में या जो नई भर्ती है उस पर खर्च किया जाएगा तो अच्छा रहेगा। ठीक, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।